Hello everyone, welcome to Civils Point Himachal. तो हमने स्टार्ट की थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ना। तो बेसिकली हमने अभी तक part one of the constitution के बारे में पढ़ा है, जिसमें हमने अभी तक देखा है कि कैसे हमारी यूनियन और इट्स टेरिटरी, हमारे जो संघ है और उसके जो राज्य क्षेत्र हैं वो कैसे डिस्क्राइब किए गए हैं पार्ट वन में, ठीक है। Article one, article two, article three and article four किस किस बारे में डील कर रहा है। तो आज हम उसी का एक अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे, evolutions of state and union territory. इसमें हम देखेंगे कि कैसे ब्रिटिश रूल से लेकर 2021 या 2022 तक कि या अभी तक प्रेजेंट तक कि कैसे हमारी स्टेट्स बनी, ठीक है, कैसे यूनियन टेरिटरी बनी, ठीक है। तो हम ये स्टार्ट करेंगे कि प्री इंडिपेंडेंस एरा से लेकर पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा तक जो स्टेट्स थी या यूनियन टेरिटरी थी वो कैसे बनी, ठीक है। तो सबसे पहले 1893 में क्या हुआ, 1893 में, ठीक है, एक ड्यूरंड लाइन खींची गई, ड्यूरंड लाइन, ठीक है। ड्यूरंड लाइन किसके बीच में खींची गई थी? अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में, ठीक है। 1893 में जो ड्यूरंड लाइन खींची गई थी वो खींची गई थी अफगानिस्तान और इंडिया में। तो देखिए अफगानिस्तान का जो क्षेत्र था 1893 तक वो अखंड भारत का हिस्सा था। देखिए इस लाइन खींचने के बाद क्या हुआ, हमारे जो ग्रेटर इंडिया था उसका एक पार्ट अलग हो गया। अफगानिस्तान क्या हो रहा है, भारत से अलग हो रहा है 1893 में, कैसे, ड्यूरंड लाइन खींचकर, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा इवेंट हो रहा है 1935। 1935 में जो हमारा बर्मा, जिसको हम क्या बोलते हैं म्यांमार, भारत से अलग हो गया, भारत से अलग हो गया। तो देखिए भारत का, अखंड भारत का एक और डिवीज़न कब हुआ, 1935 में, जिसमें क्या हुआ कि भारत से कौन अलग हो गया था, बर्मा अलग हो गया, ठीक है। और तीसरा सभी जानते हैं 1947, 1947, 1947 में, ठीक है, जो रेड क्लिफ लाइन, रेड क्लिफ लाइन खींची गई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ लाइन खींची गई थी। और क्या हुआ कि पाकिस्तान भारत से अलग हो गया, मतलब कि भारत का एक और टुकड़ा हो गया कि पाकिस्तान अलग हो गया। पाकिस्तान के टू पार्ट्स थे उस टाइम, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान जिसको हम अभी क्या बोलते हैं, बांग्लादेश। बांग्लादेश उस समय इसमें क्या थी, जो बांग्लादेश था या ईस्ट पाकिस्तान था वो टोटली पाकिस्तान का हिस्सा था। और ईस्ट पाकिस्तान या बांग्लादेश और भारत के बीच में जो एक बॉर्डर लाइन है उसको बोलते हैं ज़ीरो लाइन, ज़ीरो लाइन, ठीक है। और वेस्ट पाकिस्तान जो अब का पाकिस्तान है वहाँ पर है Radcliffe line, Radcliffe line. तो ऐसे 1947 तक हमारा भारत क्या हुआ था, अखंड भारत टूटना शुरू हुआ था एटीन, 1893 से लेकर 1947 तक, ठीक है। अब थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं Indian independence act. Indian independence, जब अंग्रेज भारत को छोड़कर गए थे तो उन्होंने एक इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास किया था पार्लियामेंट में अपनी में 1947 में, ठीक है। इसमें उन्होंने क्या बोला कि हम क्या करने जा रहे हैं, create two independent nation, two independent nations या स्टेट, ठीक है, स्टेट जैसे इंडिया और पाकिस्तान। अब जिस जिस एरिया के ऊपर क्या था, ब्रिटिश रूल था, उसको डिवाइड कर दिया गया इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, ठीक है। और दूसरी बात, और थ्री गेव, और ये जो एक्ट है three option to princely state, जो हमारी प्रिंसली स्टेट्स थी, जहाँ पर क्या था, राजाओं का अधिकार था, जहाँ राजा रूल कर रहे थे, उनको क्या ऑप्शन दे दी, तीन ऑप्शनें दे दी गई। ठीक है, देखिए इंडी, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट बोल रहा है कि हम टू इंडिपेंडेंट स्टेट्स या नेशन बनाने जा रहे हैं। एक है इंडिया और दूसरा है पाकिस्तान। इंडिया और पाकिस्तान कहाँ बनेगा? जिन स्टेट्स में बनेगा जहाँ पर क्या था, ब्रिटिश रूल था, जिसके ऊपर ब्रिटिश रूल कर रहे थे वहाँ पर क्या था, इंडिया और पाकिस्तान बनेगा। ठीक है, जिन प्रोविंसेस के ऊपर क्या था, ब्रिटिश रूल था, उनके ऊपर इंडिया और पाकिस्तान बन गया। अब बच गई भारत के अंदर कुछ प्रिंसली स्टेट्स। ठीक है, जो प्रिंसली स्टेट बच रही हैं उनको ऑप्शन दी गई। अच्छा, क्या ऑप्शन दी कि या तो आप भारत में मिल जाइए, या तो पाकिस्तान में मिल जाइए, या फिर आप क्या कर सकते हैं, एक इंडिपेंडेंट नेशन भी बना सकते हैं। ठीक है, तो ये बोल रहे हैं थ्री ऑप्शंस में कि ज्वाइन इंडिया, या तो आप भारत को ज्वाइन कीजिए, या ज्वाइन पाकिस्तान, या पाकिस्तान को ज्वाइन कीजिए, या रिमेन इंडिपेंडेंट, रिमेन इंडिपेंडेंट, या तो आज़ाद रहिए। ठीक है, या तो आप क्या कीजिए, भारत में मिल जाइए, या पाकिस्तान में रहिए, या रिमेन इंडिपेंडेंट। ये हमारी प्रिंसली स्टेट्स को क्या दी गई, ऑप्शन दी गई इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के द्वारा। ठीक है, तो जो हमारा इंडिया का जियोग्राफिकल एरिया था, इंडियन जियोग्राफिकल एरिया, उसके अंदर कितनी 552 प्रिंसली स्टेट्स थी, 552 प्रिंसली स्टेट्स थी। ठीक है, इन 552 प्रिंसली स्टेट्स में से क्या हुआ कि 549 princely state join India, join India. पाँच सौ उनचास प्रिंसली स्टेट्स ने क्या किया, इंडिया को ज्वाइन किया। ठीक है, एंड थ्री प्रिंसली स्टेट्स, ठीक है, जो तीन प्रिंसली स्टेट्स थी वहाँ पे थोड़े से क्या चल पड़े, डिस्प्यूट, थोड़े से क्या चल पड़े, डिस्प्यूट।
ये हमारा क्या है, इंडिया का जियोग्राफिकल मैप, ठीक है, somewhat like look like this, ऐसा ही दिखता है इंडिया थोड़ा सा। तो <clears throat> या इसके अंदर जो 552 प्रिंसली स्टेट्स थी उन्होंने क्या किया, इंडिया को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। उसमें से ये वाला एरिया दिस, ठीक है, ये वाला एरिया जूनागढ़ वाला एरिया और हैदराबाद वाला एरिया, ठीक है, ये Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir princely state, ठीक है, और जूनागढ़, जूनागढ़, इन्होंने अभी तक भारत में मिलने का क्या नहीं किया था, कोई विचार नहीं बनाया था। और तीसरी हमारी हैदराबाद, इन प्रिंसली स्टेट्स ने अभी तक भारत में मिलने का विचार नहीं बनाया था। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम जूनागढ़। अच्छा, जूनागढ़ में क्या डिस्प्यूट चल रहा है? जूनागढ़, जूनागढ़ जो है वो काठियावाड़ तट पर स्थित है। काठियावाड़ तट कहाँ पर है? गुजरात में। काठियावाड़ तट गुजरात, ये वाला एरिया, यहाँ पर क्या है, जूनागढ़ स्थित है। तो जूनागढ़ के नवाब होते थे मोहम्मद महाबत खान जी, मोहब्बत खान, ठीक है। मोहब्बत खान क्या करना चाहते थे? पाकिस्तान में मिलना चाहते थे। जूनागढ़ के नवाब मोहब्बत खान पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते थे।
मिलना चाहते थे, लेकिन जूनागढ़ की जनता ने इसका क्या किया था, विरोध किया था। जो जूनागढ़ की जनता थी, जूनागढ़ के लोगों ने इसका विरोध किया था, विरोध किया था। <clears throat> ठीक है, जिस कारण क्या हुआ था, नवाब क्या किया था, पाकिस्तान चला भाग गया था। मोहब्बत खान पाकिस्तान भाग गया, पाकिस्तान भाग गया। ठीक है, और फिर जो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जनमत संग्रह, लोगों से पूछकर जनमत संग्रह, जिसको बोलते हैं रेफरेंडम, जनमत संग्रह रेफरेंडम कराकर कराकर जूनागढ़ को जूनागढ़ को भारत में मिलाया, जूनागढ़ को भारत में मिलाया था। तो ये था जूनागढ़ के बारे में। बेसिकली जूनागढ़ जो था वो काठियावाड़ तट पर स्थित था। वहाँ के नवाब होते थे मोहब्बत खान, ठीक है, जो पाकिस्तान के साथ मिलना चाहते थे और मिलने की घोषणा कर चुके थे। तो लोगों ने क्या किया था, इसके खिलाफ क्या कर दी थी, रिवॉल्ट कर दी थी और इसको क्या करना पड़ा, पाकिस्तान भागना पड़ा। ठीक है, फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया था, वहाँ पर जनमत संग्रह या रेफरेंडम कराया था और लोगों ने भारत संघ में मिलने का क्या किया था, संघ में मिलने के लिए ज़्यादा वोट किए थे, इसलिए जूनागढ़ को क्या किया गया, फिर मिला लिया गया था भारत संघ में। फिर इसके बाद है जम्मू कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू कश्मीर के राजा कौन होते थे, हरि सिंह। ठीक है, जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह थे। जो जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह थे, इन्होंने क्या किया था? स्वतंत्र रहने की घोषणा की थी। स्वतंत्र रहने की घोषणा की थी। अब इन्होंने स्वतंत्र रहने की घोषणा की तो वहाँ पाकिस्तान के जो पठान या कबी कबीलियाई लोग थे, ठीक है, उन्होंने क्या किया था? जम्मू कश्मीर पर आक्रमण कर दिया था, ठीक है। पाकिस्तान के पठान कबाइलियों ने जम्मू एंड कश्मीर पर आक्रमण कर दिया, आक्रमण कर दिया। अब जो राजा हरि सिंह थे वो कहाँ गए? पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास चले गए और उनको कहा कि आप अपनी आर्मी भेजिए जम्मू एंड कश्मीर में। तो पटेल ने, सरदार पटेल ने बोला कि पहले आप क्या कीजिए, जो भारत में विलय पत्र है, मिलने का जो विलय पत्र है, उस पर अपना साइन कर दीजिए कि आप कहिए कि आप भारत में मिल रहे हैं, ठीक है, तभी हम अपनी सेना भेजेंगे। तो <clears throat> 26 अक्टूबर 1947 को हरि सिंह ने भारत के विलय पत्र पर, भारत के विलय पत्र जिसको बोलते हैं instrument of succession, instrument of succession पर हस्ताक्षर किए थे, हस्ताक्षर किए थे, ठीक है। तो क्या हुआ फिर, जब इन्होंने क्या किया कि इस इंस्ट्रूमेंट ऑफ सक्सेशन पर जो साइन किए थे, फिर इंडियन आर्मी गई थी, ठीक है, और जो पठान या जो पाकिस्तान की जो फोर्स थी वो कहाँ पर, इस वाले एरिया पर क्या कर गई थी, पहुँच चुकी थी। ये वाला एरिया पूरा उन्होंने कैप्चर कर लिया था और इस तरफ से इंडियन फोर्स आगे बढ़ी थी, ठीक है। तो फिर उसके बाद क्या हुआ था, यहाँ पर एक बॉर्डर बन गया जिसको बोला गया L O C, line of actual control. और जिस क्षेत्र पर पाकिस्तान आर्मी ने कब्जा कर लिया उसको पाकिस्तान बोलता, उसको भारत बोलता है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर और पाकिस्तान बोलता है आज़ाद कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, ठीक है। तो ये था हमारा जम्मू और कश्मीर कैसे भारत में मिला था। फिर इसके बाद है हैदराबाद। जो हैदराबाद का जो निज़ाम था वो भी पाकिस्तान में मिलना चाहता था। अब देखिए हैदराबाद कहाँ पर इंडियन टेरिटरी थी उसके सेंटर में प्रेजेंट है बिल्कुल, पाकिस्तान के साथ लिंक का कोई रास्ता नहीं था, ठीक है। तो वो, वो चाहते थे कि बीच में से ऐसे कोई रास्ता दिया जाए हैदराबाद और पाकिस्तान की मिलावट के लिए, मिलने के लिए, उनको मिलने के लिए, ठीक है। तो अब है हैदराबाद। हैदराबाद, ठीक है। हैदराबाद का निज़ाम मीर ओस्मान अली, मीर ओस्मान अली पाकिस्तान में मिलना चाहता था। मीर ओस्मान अली पाकिस्तान में मिलना चाहता था, ठीक है। जो हैदराबाद के निज़ाम की एक फौज थी जिसका नाम था रज़ाकार। निज़ाम की रज़ाकार फौज ने, रज़ाकार फौज ने हैदराबाद में लूट मचाना शुरू कर दी थी। हैदराबाद में लूट मचाना शुरू कर दी थी। जो निज़ाम की जो रज़ाकार जो फौज थी, उसने हैदराबाद में क्या किया था, लूट मचाना शुरू कर दी थी और लोगों को मारना शुरू कर दिया था। तो इसको देखकर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 13 सितंबर 1948 को, 13 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो के तहत, ऑपरेशन पोलो के तहत हैदराबाद पर सैन्य कार्रवाई की थी। ठीक है, तो सरदार पटेल ने क्या किया था, 13 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो के तहत हैदराबाद पर क्या किया था, सैन्य कार्रवाई करी थी। ठीक है, फिर जो निज़ाम था उसने 18 सितंबर 1948 को विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए थे या साइन किए थे। तो फिर जाके क्या हुआ था कि हैदराबाद के निज़ाम ने 18 सितंबर 1948 को क्या किया था, इंस्ट्रूमेंट ऑफ सक्सेशन पर साइन किए थे हैदराबाद। तो इस इस वजह से क्या हुआ था कि हैदराबाद भारत में मिल चुका। तो जिन तीन स्टेट्स को लेकर क्या हुआ था, डिस्प्यूट्स हुए थे, वो थी हमारी जूनागढ़, जम्मू कश्मीर और हैदराबाद। ठीक है, अब 1950 में 1950 में भारत के सभी राज्यों <coughs> सॉरी <coughs> सॉरी भारत के सभी राज्यों भारत के सभी राज्य को सभी राज्यों और राज्यों क्षेत्रों को राज्य क्षेत्रों को चार श्रेणी में बांटा था। चार श्रेणियों में बांटा था। ठीक है, तो 1950 में भारत के सभी राज्यों और राज्य क्षेत्रों को चार श्रेणियों में बांटा गया था। ठीक है, तो हम पढ़ेंगे four fold classification of state, four fold classification of state. ठीक है, तो पहली जो कैटेगरी थी उसे बोला गया पार्ट ए स्टेट, फिर बोला गया part B state, part C state and part D state. ठीक है, तो ये four fold classification of state किया गया था 1950 में, जिसमें कैटेगराइज किया गया था जो भारत की जो टेरिटरीज थी उनको part A, part B, part C और पार्ट डी में। तो पहले पढ़ेंगे पार्ट ए। तो पार्ट ए में जो ब्रिटिश प्रोविंस थे, ब्रिटिश प्रोविंस का मतलब जहां पर ब्रिटिश का रूल था, प्लस 216 प्रिंसली स्टेट को रखा गया, टू प्रिंसली स्टेट को रखा गया और उनको आपस में मिलाकर क्या किया गया, नाइन स्टेट्स बनाई गई। British province plus two sixteen princely states को आपस में जोड़कर नाइन स्टेट्स बनाई गई। Very very important, nine states थी हमारे पार्ट ए में 1950 में। तो सबसे पहले चलते हैं पार्ट ए में कौन सी स्टेट रखी गई, असम। असम स्टेट पार्ट ए में रखी गई। असम के बाद बिहार, फिर वेस्ट बंगाल या आप United Province, United Province, United Province के बाद पंजाब, यूनाइटेड प्रोविंस के बाद पंजाब, मध्य प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल, एट्थ पर बॉम्बे एंड नाइन्थ मद्रास या मद्रास। तो ये थी हमारी पार्ट ए के अंदर नाइन स्टेट्स, ठीक है। इसके बाद पार्ट बी में nine princely states, part B में नाइन प्रिंसली स्टेट्स, ठीक है, रखी गई थी। सॉरी, इसके अंदर भी नाइन स्टेट्स थी, नाइन स्टेट्स। और ये जो नाइन स्टेट्स थी ये किन से मिलकर बनी थी? 275 प्रिंसली स्टेट से। 275 प्रिंसली स्टेट को रीऑर्गेनाइज किया गया था नाइन प्रिंसली स्टेट में, ठीक है। तो पहली हमारी जम्मू एंड कश्मीर, दूसरा Punjab and East Punjab, Punjab and East Punjab, तीसरी राजस्थान, चौथी सौराष्ट्र, पांचवी मध्य भारत, मध्य भारत, सिक्स्थ विंध्य प्रदेश, सेवंथ हैदराबाद, eighth Mysore, ninth Travancore और कोचिन। तो ये हमारी नाइन स्टेट्स थी जो पार्ट बी में रखी गई थी। ठीक है, पार्ट सी में पार्ट सी में क्या किया गया, जो चीफ कमिश्नर प्रोविंस थे, चीफ कमिश्नर प्रोविंस जहाँ पे चीफ कमिश्नर क्या कर रहे थे, रूल कर रहे थे, उनको रखा गया पार्ट सी के अंदर। जैसे हिमाचल प्रदेश, वहाँ पे क्या था, चीफ कमिश्नर प्रोविंस था हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। अच्छा, हिमाचल के अंदर ही कौन था, बिलासपुर, तो बिलासपुर को भी पार्ट सी स्टेट में रखा गया था। ठीक है, फिर आता है दिल्ली, दिल्ली, अजमेर, कच्छ, कूच बिहार, कुर्ग, भोपाल, मणिपुर एंड त्रिपुरा। तो चीफ कमिश्नर प्रोविंस में क्या थी, टेन स्टेट्स थी। चीफ कमिश्नर प्रोविंस में टेन स्टेट्स थी, या पार्ट सी में टेन स्टेट्स थी, पार्ट ए में नाइन स्टेट्स थी और पार्ट बी में भी नाइन स्टेट्स थी। पार्ट ए में नाइन, पार्ट बी में नाइन, पार्ट सी में टेन और पार्ट डी में एक स्टेट रखी गई जिसका नाम था अंडमान और निकोबार, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। यहाँ पर क्या पार्ट डी में सिर्फ वन स्टेट रखी गई। तो इस तरीके से पार्ट हमारी जो स्टेट्स थी इंडियन टेरिटरी के अंदर उनको कैटेगराइज किया गया part A, part B, part C and part D में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये।
आई होप आप सभी को इतना समझ आया होगा। कल से हम देखेंगे रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स। इन स्टेट्स को, ये जो हमने पार्ट ए में, पार्ट बी में, पार्ट सी में या पार्ट डी में जितनी भी स्टेट्स देखी, इनको रीऑर्गेनाइज करके या इनको तोड़कर नई स्टेट्स बनाई जाती हैं। तो कैसे हमारी नई स्टेट्स आ रही हैं और यूनियन टेरिटरी आ रही हैं, और भाषा के आधार पर स्टेट्स क्यों बनानी पड़ी हमें, ठीक है, भाषा के आधार पर स्टेट्स का निर्माण हुआ, क्यों बनाना पड़ा वो देखेंगे। लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर स्टेट को क्यों रीऑर्गेनाइज किया गया, जैसे आपको पता है कि, अ, आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश थी जो हमारी फर्स्ट लिंग्विस्टिक स्टेट थी, उसको क्यों बनाने की ज़रूरत पड़ी और उसके बाद क्यों फिर भाषा के आधार पर भारत के अंदर क्या हुई थी, स्टेट्स बनना शुरू हुई थी। तो कल हम इसके बारे में पढ़ेंगे। Thanks for watching and have a nice day.